सतवास तहसील के ग्राम इकलेरा के समीप जंगल के धावड़े के पेड़ से पानी की बूंदें टपक रही है। पेड़ से टपक रही इन पानी की बूंदों को लोग आस्था का नाम दे रहे हैं। आसपास से ग्रामीण विभिन्न बीमारियों से ग्रसित मरीजों को लेकर इस पेड़ की परिक्रमा लगा रहे हैं। साथ ही पेड़ के पास पूजा अर्चना कर नारियल आदि प्रसाद भी चढ़ाकर मन्नत मांग रहे हैं। यह सिलसिला नागपंचमी के दिन से ही चल रहा है। इसी पर देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट। आश्चर्य की बात यह है कि श्रद्धालुओं द्वारा पेड़ के नीचे जितनी जोर से जयकारा लगाते हैं, उतनी ही तेजी से पत्तों से पानी टपकने लगता है। वहीं इस मामले को लेकर एसडीओ एसएल यादव से मोबाइल पर चर्चा की गई तो उन्होंने कहा कि इसके पीछे कुछ साइंटिफिक कारण भी हो सकते हैं। इस हेतु हम जबलपुर शोध केंद्र को सूचना देंगे।
मैं उज्जैन हॉस्टल में पढ़ती हूँ और नाग पंचमी से यहाँ पर पानी गिर रहा है पत्तों में से। ये सच बात है, अभी भी गिर रहा है। आप देख सकते हो, समस्या जो रहती है मतलब वो दूर हो जाती है यहाँ पे आने से मतलब पानी गिरता है तो। इसीलिए हम आए दर्शन करने और अपनी समस्याएँ यहाँ पर दूर हो दूर हो जाए इसलिए।
सर हम बेड़गांव से आए हैं। यहाँ सुना है हम इंदौर काम करते थे ये अभी रक्षाबंधन पे आए थे हम देखने के लिए धावड़ा के ये पानी वानी गिर रहा था ऊपर से देखने के लिए हम आए थे इधर जंगल में। इसलिए पूजा पाठ करने के लिए सब लोग आ रहे हैं दूर दूर के इसलिए हम भी आ गए इधर पूजा पाठ करने के लिए। तो ठीक हाँ पानी गिरा सर।
तो गिर रहा है पानी गिर रहा है।
बिल्कुल गिरा पानी हमें। बहुत परिवार आए बेड़गांव से बहुत आ रहे हैं लोग।
कुल मिलाकर देखा जाए तो सतवास तहसील के ग्राम इकलेरा के समीप जंगल में धावड़े के पेड़ से पानी की बूंदें टपक रही है। पेड़ से टपक रही इन पानी की बूंदों को लोग आस्था का नाम दे रहे हैं। आसपास से ग्रामीण विभिन्न बीमारियों से ग्रसित मरीजों को लेकर इस पेड़ की परिक्रमा लगा रहे हैं। साथ ही पेड़ के पास पूजा अर्चना कर नारियल आदि प्रसाद भी चढ़ाकर मन्नत मांग रहे हैं और यह सिलसिला नाग पंचमी के दिन से ही चल रहा है।
सतवास तहसील के ग्राम इकलेरे के समीप जंगल में स्थित धावड़े के पेड़ में अचानक पानी गिरने से लोगों की आस्था यहाँ बढ़ती जा रही है। लोग यहाँ विभिन्न प्रकार की बीमारियों के उपचार के लिए पहुँच रहे हैं। अब देखना ये होगा कि आस्था कितनी प्रभावित रहेगी। Pawan Upadhyay, MP news, Satwas.